गहरे लोग चार और सुखे जीवन चैनल पर आपका हर्दिक स्वागत है आज की इस वीडियो में जो नुस्का हम आपके लेकर आए हैं वो आपके चहरे से जुर्यों का नाम निसान मिटा देगा दोस्तो जुर्यों का चहरे के उपर आना पहले उमर की निसानी माना जाता था बढ़ती हुई उमर की निसानी लेकिन आज हमारी लाइफ स्टाइल या गलत खानपान की वज़े से कम उमर में भी हमारे चहरे के उपर जाईयां और जुर्यां आने लगती है दूसरी वज़ा य तरह के कोस्मेटिक प्रोडक्ट मिलते हैं और हर कोई खूबसूरत और गोरा दीखने के चक्र में उन क्रीमों को और उन बाहर के प्रोडक्ट को इस्तिमाल करता है और उसके अंदर जो केमिकल होते हैं उन्हें नजर अंदाज करके अपने चेहरे की खूबसूरती को बरबाद कर लेते हैं, रिजल्ड उसका यह होता है कि हमारे चहरे के उपर बहुत कम समय में और बहुत कम उमर में हमारे चहरे के उपर ज्धाईयां ज्भूरियां काले दाग धब्बे आने लगते हैं और हमारे चहरे का जो नैचरल खूबसूरती है नैचरल ग्लो है वो कहीं खोसा जाता है दोस्तो एक बार जब जुरियां चहरे पर आ जाएं तो बहुत तेजी से हमारे पूरे चहरे को जुरियां घेर लेती है और हम जब आयने के सामने खड़े होते हैं और अपना चहरा देखते हैं तो हम खुद चहरे के उपर शरमिंदा हो जाते हैं दोस्तो कहीं न कहीं हमारे मन में हीन भावना पैदा होने लगती हैं और जिसकी वज़े से हमें बहुत शर्माती है दोस्तो आज हम आपके लिए एक ऐसा बैहतरीन और कजब का नुसका लेकर आएं हैं जो आपके चहरे से जुरियां का नामों निसान मिटा देगा और चहरे के उपर एक बहुत ही खुबसूरत गलो और चहरे के उपर एक नया आपका निखार आपके चहरे के उपर दिखाए देगा दोस्तों यह जो आप नुस्का देख रहे हैं यही है वो नुस्का जो आपको चहरे के ऊपर लगाना है और चहरे को खुबसुरत बनाना है इसके लिए हमें इनके रिटेंट्स चाहिए दोस्तों सिर्फ बेकिंग सोडा एक चमच कौन्टिटी पर ध्यान जरूर देना और दो चमच हमें चाहिए किसी भी कंपनी का नारियल का तेल ठीक है यह दो चीजे चाहिए इन दोनों चीजों को एक काची कटोरी आप लें और उसमें दोनों को मिक्स कर लें एक चमच बेकिंग सोडा और दो चमच नारियल तेल और इसको इस तरह से अच्छा सा मिला कर इसको पेश्ट बना लें और बस आपके चहरे को खुबसुरत बनाने के लिए यह मिसरम काफी है इस्तिमाल करने का तरीका आप अपने चहरे के ऊपर इसको लें आप इसमें जो हमने बताई है क्वांटिटी उस पर जरूर ध्यान दे रेशो का इसका ध्यान दे एक चमच बेकिंग सोडा लेना है तो दो चमच नारियल का तेल यदि आप दो चमच बेकिंग सोडा लेना चाहते हैं तो चार चममचस में नारी अलकर तेल डालें इसी रेशो में आपको इह मिलाना है ठीके अब तयार हो गया यह मिश्रन आप इसको अपने चेहरे पर रखें और इसको फिर आप इस तरह से इसको लगाएं सर्कुलर मोसन में बहुत हलके हाथ से चहरे की स्किन बहुत ही सेंसिटी और बहुत ही सॉफ्ट होती है जो आपने हलका हाथ नहीं रखा तो आपके चहरे के उपर जाईयां और भी जादा हो सकती है और अपने चहरे की स्किन को आप जाने इन जाने में डैमेज कर सकते हैं इसलिए हलके हाथ से इस तरह से सर्कुलर गोल गोल मोसन में अपने चहरे की मसाज करें और पांच मिनट के लिए इसको ऐसे ही लगा छोड़ दें उसके बाद अपने चहरे को हलके गरम पानी से दो ले बस कुछी दिनों के परियोग से आपके चहरे से जुर्वियों का नामों निसान मिट जाएगा आप फिर से वही आपके सरीर चहरे के उपर वही गलू, वही तेज और वही खुबसूरती फिर से लोट आएगी जो आपकी खुबसूरती बहार के ब्यूटी प्रोड़क्स ने चीन ली थी, वह फिर से आपके चहरे पर दिखाए देने लगेगी और वह भी बहुत कम समय में, दोस्तो इसके साइड अफेक्ट नहीं है और बिन दासा आप इसको यूज कर सकते हैं अपने चहरे के उपर ये पूरी तरह से आईरवेदिक है, नैचुरल है, इसके साइड अफेक्ट आपको नहीं हो गए हपते में इसको सिर्फ तीन दिन आप इस्तेमाल करें और सुबह से साम तक किसी भी वक्त आप इसको यूज कर सकते हैं बस ध्यान देने वाली बात ये है, अपने चहरे को साबुन से ना धोए, साबुन से दोने की बजाए आप नीम का फेसवास यूज करें या फिर एलोविरा का फेसवास यूज करें इन दोनों में जो भी आपको सुटेबल लगे, जो भी अच्छा लगे, उससे आप अपने चहरे को दो सकते हैं लेकिन साबुन का इस्तेमाल ना करें क्योंकि साबुन के अंदर भी केमिकल होते हैं ठीक है दोस्तो, आज के लिए सिर्फ इतना ही हमारी तीवी जानकारी और हमारे ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें, हम जलती फिल लोटेंगे, कुछ ने मर्ज औ और उनके आसान सी उपायों के साथ तब तक आप हंचते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें